गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। और आज की इस Plant Taxonomy की प्रैक्टिकल क्लास में हम बात करेंगे फैमिली लैबिएटी के बारे में, जिसे हम Lamiaceae के नाम से भी जानते हैं। आइए शुरू करते हैं। और जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि मैंने यहाँ पर लिए हैं दो प्लांट इस फैमिली की स्टडी के लिए, जिसमें से पहला वाला जो हमारा प्लांट है वो है तुलसी, जिसे हम होली बासिल भी कहते हैं, और दूसरा जो प्लांट है वो है मरुआ, जिसे कि हम वन तुलसी भी कहते हैं या मैर्जुरम भी कहते हैं। दोनों के यदि बॉटनिकल नेम की बात की जाए तो तुलसी जो है वो बॉटनिकल नेम इसका है ओसिमम सैंक्टम, और यदि हम मरुआ की बात करें तो इसका जो बॉटनिकल नेम है वो है ओरिगेनम मेजोराना। तो यहाँ पर हम इस तुलसी के माध्यम से फैमिली Lamiaceae जो है उसके करेक्टर्स को समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करें यदि हम क्लासिफिकेशन की, तो इस Lamiaceae कुल का जो क्लासिफिकेशन है वो जैसा कि हम जानते ही हैं कि इसको क्लास जो है इसकी डाइकोटिलिडनी के अंतर्गत रखा गया है, और जो इसकी सब क्लास है वो है गैमोपेटली। तो गैमोपेटली में जो है हमें यहाँ पर जो इसके कोरोला है वो मिलेंगे हमें जुड़े हुए गैमोपेटलस कंडीशन में मिलेंगे, और इसकी जो सीरीज है वो बाइकार्पलिटी है, अर्थात यहाँ पर जो कार्पल होंगे वो टू होंगे, और जो ऑर्डर है इसका वो लेमियल्स है, और साथ ही साथ इसकी जो फैमिली है वो तो आप जानते ही हैं Lamiaceae है। सबसे पहले यदि हम तुलसी के यदि हैबिट एंड हैबिटाट की बात करें तो ये जो पादप है वो एक हर्ब है, और जब थोड़ा बड़ा हो जाता है तो अंडर सर्ब के रूप में इसे हम देख सकते हैं। यदि इसके रूट की बात की जाए तो चूंकि एक डाइकोटिलिडन प्लांट है ये, तो ऐसे में ये पादप जो है वो ब्रांच टैप रूट सिस्टम इसके अंदर पाया जाता है। स्टेम की बात करें तो स्टेम एक जो है उसकी एक ब्रांच आप यहाँ देख सकते हैं। स्टेम जो है हर्बेसियस होता है, एरियल होता है, साथ ही साथ इरेक्ट होगा, और ये जैसा कि आप इसकी देख पा रहे हैं कि ये जो है कुछ हद तक क्वाड्रेंगुलर होता है, और ब्रांच तो ये है ही, साथ ही ये बिल्कुल देख सकते हैं आप ये सॉलिड होता है और ग्रीन होता है। तो इस तरीके से ये जो है इसके लक्षण है स्टेम के। साथ ही जो है स्टेम ये हमें देखने में और महसूस करने में जो है थोड़ा सा चिपचिपा भी महसूस होता है, जिसको हम पपसेंट कहते हैं। लीफ की बात करें तो देखिए आप यहाँ पर लीफ भी देख पा रहे हैं, इसकी जो लीफ है वो बिल्कुल इन दोनों ही प्लांट्स के अंदर जो है हमें सिंपल लीफ देखने को मिलेंगी, जो कि इनमें हम यहाँ देख पा रहे हैं कि जो आपका स्टिप्यूल्स है वो स्टिप्यूल्स तो यहाँ पर है नहीं, तो ऐसे में ये जो हमारी लीफ है वो एक्स स्टिपुलेट है। और इसका यदि हम अरेंजमेंट देखें तो बिल्कुल साफ-साफ जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो अरेंजमेंट यहाँ पर देखने को मिलेगा वो मिलेगा अपोजिट डिकसेट, सम्मुख जो है क्रॉसित एक दूसरे के बिल्कुल सामने पाई जाती हैं और नीचे वाली जो होगी वो बिल्कुल 90 डिग्री के एंगल पर पाई जाती है। तो ऐसा जो अरेंजमेंट है लीफ का, लीफ अरेंजमेंट जो है वो कहलाता है अपोजिट डिकसेट कहलाता है। और ये जो इसकी लीफ है वो दोनों ही तरीके से जो है लगती हैं। यदि हम देखें तो कोलाइन भी होती हैं एंड रेमल होती हैं और सिंपल तो है ही। और इस लीफ के अंदर पीटियोल हम देख सकते हैं, तो ऐसे में ये जो लीफ है वो पीटियोलेट है। इसकी यदि हम आकृति की बात करें तो वो ओवेट है और इसके जो किनारे हैं लीफ के मार्जिन से, इसको कहेंगे हम सीरेट। और इसका जो अगला वाला जो भाग है वो एक्यूट है। और साथ ही इन पत्तियों के अंदर जब हम देखते हैं सूंघ करके तो इसके अंदर जो है हमें स्मेल आती है एरोमेटिक, तो एरोमेटिक जो स्मेल है वो प्रेजेंट रहती है। साथ ही इसका यदि हम वेनेशन देखें पीछे की तरफ से तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यूनिकोस्टेट रेटिकुलेट वेनेशन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो ये यूनिकोस्टेट रेटिकुलेट वेनेशन। अब बात करेंगे इन दोनों ही पादपों के इन्फ्लोरेसेंस की, तो जो कि बहुत ही एक तरीके से कह सकते हैं कि स्पेशल टाइप का इन्फ्लोरेसेंस है। आप इसमें देख सकते हैं इस तुलसी के जो हमने यहाँ पर ट्विंग ली है इन्फ्लोरेसेंस की, देखिए किस तरीके से इसमें जो आप ये इन्फ्लोरेसेंस देख रहे हैं वो है वर्टिसिलास्टर, जिसको हम कूट चक्रक के नाम से जानते हैं। तो ये जो है कई बार एग्जाम में क्वेश्चन भी जो है पूछा जाता रहा है कि वर्टिसिलास्टर जो इन्फ्लोरेसेंस है वो किस में पाया जाता है, किस फैमिली में पाया जाता है। तो ऐसे में ये जो कूट चक्रक या वर्टिसिलास्टर जो इन्फ्लोरेसेंस है वो इस फैमिली को एक तरीके से कह सकते हैं कि स्पेशल इसका करेक्टर है ये, जो किसमें हमें देखने को मिलेगा। और कूट चक्रक जो है इसलिए कहते हैं कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये हमें दिखाई तो देता है कि जिस तरीके से एक साइकिल है इन जो फ्लावर्स का, लेकिन यहाँ पर साइकिल ये है नहीं। दरअसल ये जो हम पुष्पक्रम देखते हैं, ये जो पुष्पक्रम है वो एक प्रकार का कह सकते हैं कि साइमोस जो इन्फ्लोरेसेंस होता है, इस साइमोस टाइप के जो पुष्पक्रम है उसी का रूपांतरण होता है, जिसमें ये जो शुरू में यदि बात करें तो द्विशाखी ससीमाक्ष होता है और बाद में इसके पश्चात जो है ये एक तरीके से कहें कि उनसे शाखाएं निकलती हैं, तो ये कुटिल ससीमाक्ष या कूट चक्रक के रूप में जो है विकसित हो जाता है, जो कि काफ़ी इसका एक तरीके से कहें कि एक स्पेशल फीचर है इस फैमिली का। अब पुष्पक्रम के बाद यदि हम देखें इस कुल को तो इसमें फ्लावर की हम बात करेंगे तो देखिए फ्लावर जो हैं वो काफ़ी इसमें छोटे होते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये देखिए, यहाँ आपको इसके फ्लावर दिखाई दे रहे हैं, छोटे-छोटे फ्लावर इसमें पाए जाते हैं। प्रत्येक जो इसका फ्लावर है वो कंप्लीट होता है, अर्थात इसमें जो है चारों साइकिल जो है हमें दिखाई देंगे। और ये काफ़ी छोटा पुष्प है, तो ऐसे में देखिए यहाँ पर हमें संरचना हम देख सकते हैं कि ये जो फ्लावर है वो ब्रक्टिएट होता है, जहाँ से पुष्प निकलता है वहाँ पर ब्रक्ट जैसी स्ट्रक्चर जो है हमें देखने को मिल जाएगी। और साथ ही साथ इसके अंदर हमें एक छोटा छोटा जो है वृंत देखने को मिलेगा। तो इस पुष्प को जो है, इस फ्लावर को हम कहेंगे पेडिसलेट। कंप्लीट हो गया, पेडिसलेट हो गया, ये ब्रक्टिएट है। और इसकी जो शेप है उससे हम देख करके यहाँ पर आसानी से पता लगा ही सकते हैं कि ये जो है एक प्रकार से ये जो फ्लावर है वो जाइगोमॉर्फिक है। जाइगोमॉर्फिक यहाँ पर ये फ्लावर है जिसको हम एक व्यास सम्मित कहते हैं हिंदी में। केवल एक व्यास से ही इसको काटा जा सकता है, क्योंकि आप यहाँ पर दलों का यदि विन्यास देखें तो देखिए ये सभी तरफ से समान नहीं है। एक तरफ जो है आपका एक बड़ा दल मिलेगा, बाकी छोटे मिलेंगे। तो ऐसे में ये जो है फ्लावर जाइगोमॉर्फिक। साथ ही साथ हर्माफ्रोडाइट है ये, और जो है द्विलिंगी है, दोनों ही इसमें जो सेक्स ऑर्गन्स हैं वो पाए जाते हैं। पेंटामेरस होता है ये। इसके अलावा इसमें जो कंडीशन देखने को मिलेगी हमें वो हाइपोगानिक्स होती है और ये साइक्लिक होता है, अधोजायांगी प्रकार का होता है, चक्रिक होता है। अब इसके बाद में इस पुष्प के हम जानेंगे कैलिक्स को। देखिए इसमें आप ये जो है कैलिक्स देख सकते हैं, बहुत ही छोटे-छोटे फ्लावर इसमें आ रहे हैं दोनों ही पादपों के अंदर, ये आप देखिए। तो यहाँ पर ये हमें जो ग्रीन कलर की जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही हैं, ये एक यदि हम फ्लावर की बात करें, इसको हम अलग यदि करें इस तरीके से, ये आप देखिए, ये जो ग्रीन कलर की जो स्ट्रक्चर्स हमें दिखाई दे रही हैं ये इसके कैलिक्स हैं। और ये कैलिक्स जो है वो नंबर के हिसाब से बात करें तो ये जो है फाइव हैं। यदि दूसरे प्लांट में भी हम देखें, इसमें थोड़े से जो है बड़े फ्लावर हमें दिखाई देंगे, ये देख सकते हैं आप। इसमें भी जो है हमें ये, ये देखिए, ये जो ग्रीन कलर की सबसे बाहर वाला जो साइकिल दिखाई दे रहा है ये कैलिक्स का है। दोनों ही फ्लावर्स के अंदर काफ़ी छोटे फ्लावर्स होते हैं। कैलिक्स की बात करें तो यहाँ पर कैलिक्स जो है, सेपल्स जो है ये फाइव होते हैं और कंडीशन जो मिलती है वो गैमो सेपल्स टाइप की मिलती है। देखिए आप ये जुड़े हुए हैं, ये, ये जो है ये सभी जो है आपस में जुड़े हुए हैं। तो ऐसे में ये गैमोसेपलस होते हैं, संयुक्त बादली जो जिसको बोलते हैं। और ये जो बादल पुंज हैं या बादल जो है सेपल्स हैं वो बाइलेबिएट टाइप के मिलते हैं। ये जो कैलिक्स होंगे वो वन फोर बाइलेबिएट होते हैं। वन फोर बाइलेबिएट का मतलब हो गया कि ये जो है द्विओष्ठी हैं, ओष्ठ बनाते हैं। देखिए चार एक साथ हैं और ये एक जो है अकेला है। देखिए इसमें आप आसानी से इनको देख सकते हैं कि नीचे वाला जो है वो ये, जैसे यदि मैं इसको ऐसे करूं तो देखिए आप यहाँ पर एक जो है वो काफ़ी, ये वाला जो है वो काफ़ी बड़ा है, ये वन हो गया और बाकी फोर जो हैं वो अलग हैं। इसको बड़े को हम इस तरीके से दिखा सकते हैं। इसमें देखिए ये एक अलग हो गया और ये जो है फोर, ये वन टू थ्री और फोर दो साइड में हैं और ये जो दो हैं वो ऊपर हैं और एक ये अकेला जो है वो नीचे है। तो इस तरीके से ये जो, जिस तरीके से हमारे लिप्स होते हैं ठीक वैसी ही कंडीशन यहाँ पर देखने को मिलती है, जिसे हम कहते हैं द्विओष्ठी। जिस तरीके से, जिस तरीके से दो ओष्ठ जो है मिलते हैं ठीक वैसी ही यहाँ पर स्ट्रक्चर हमें जो है बाइलेबिएट देखने को मिलेगी वन फोर के विन्यास में। और ये जो होते हैं वो परसिस्टेंट होते हैं, अर्थात काफ़ी लंबे समय तक जो है ये साथ में लगे रहते हैं। और यदि इनमें हम अरेंजमेंट की बात करें तो अरेंजमेंट जो होता है इनका वो वॉल्वेट होता है, परसिस्टेंट आपको बता ही दिया है। और जो चार छोटी पालियां होती हैं वो अग्रोष्ठ में पाई जाती हैं और पीछे वाले में जो है एक बड़ी पाली रहती है। इसके बाद में हम यदि इसके देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके बाद में दलपुंजों की हम बात करेंगे या जिसको हम कोरोला के नाम से जानते हैं।
ये देखिए दोनों ही पादपों के पुष्प यहाँ हम ले रहे हैं। ये देखिए तुलसी का जो है। अब इसके बाद में हम कोरोला को देखेंगे। कोरोला भी काफ़ी छोटे हैं जो कि वाइट और कुछ बैंगनी रंग लिए हुए हैं। तो ये जो कोरोला यहाँ पर पाए जाते हैं वो संख्या में फाइव हैं, फाइव नंबर में पाए जाते हैं जो है आपके पेटल्स। और ये जो कंडीशन इसके अंदर मिलेगी हमें देखने को वो गैमोपेटल्स मिलती है। और कोरोला भी जो होते हैं यहाँ वो फोर वन बाई लिप्ड होते हैं और ये वाल्वेट होते हैं। यहाँ भी जो कंडीशन है वो बाई लेबिएट टाइप की या द्विओष्ठी टाइप की पाई जाती है। और ये देखिए ये एक जो है वो अलग है और ये चार जो है वो इस तरीके से आप देख सकते हैं नीचे हैं, बाइलेबिएट कंडीशन पाई जाती है। कलर देख सकते हैं आप यहाँ पर वाइट होता है। ये देखिए वाइट कलर के आपको ये दिखाई दे रहे हैं, काफ़ी छोटे हैं चार, आप इनको आसानी से देख सकते हैं। ये आप इनको देखिए, ये यहाँ पर आपको चार जो है दिख जाएंगे। अब इसके बाद में एंड्रोशियम की बात करेंगे। देखिए दोनों ही पादपों में एंड्रोशियम काफ़ी क्लियर है। ये देखिए आप एंड्रोशियम में यदि हम स्टेमन्स की संख्या की बात करें तो स्टेमन्स जो हैं वो फोर होते हैं। यहाँ पर आसानी से दोनों ही पादपों में आप देख सकते हैं कि ये हमें जो दिख रहे हैं फोर स्टेमन्स दिख रहे हैं। इस पादप में भी हम यदि देखें तो देखिए आपको ये फोर जो है वो दिखाई दे रहे हैं। किसी भी इस तरीके से हम इसके दोनों पादपों के पुष्पों को देखिए ले सकते हैं। ये किस तरीके से देखिए झुंड पूरा है इन पुष्पों का। इसमें हम देखिए ये फ्लावर यदि लें तो आपको ये चार जो है वो देखने को मिल सकते हैं। देखिए ये चार देखने को मिल रहे हैं। और ये जो हैं यहाँ पर चारों की चारों जो दिखाई दे रहे हैं स्टेमन्स, ये स्टेमन्स जो हैं वो पॉलीएंड्रस कंडीशन में हैं, किसी भी प्रकार से जुड़े हुए नहीं है। आप ये देख सकते हैं बिल्कुल पॉलीएंड्रस कंडीशन यहाँ पर पाई जाती है। लेकिन ये जो हैं वो एपीपेटलस मिलते हैं, दल लग्न मिलते हैं। नीचे आप जब इनको खोल के देखेंगे, दलों को हटाएंगे तो यहाँ पर ये जो है वो देखिए दलों के साथ में जुड़े हुए हैं। देखिए ये इस तरीके से दलों के साथ में जुड़े हुए पाए जाते हैं। और ये जो कंडीशन है वो कहलाती है एपीपेटलस। और ये जो है अगर हम देखें तो डाई डायनेमस होते हैं, अर्थात इनमें से जो है दो बड़े होते हैं और दो जो है हमें छोटे देखने को मिलेंगे।
ये इसमें देखा जा सकता है, बाहर से ही दिख रहे हैं कि दो जो हैं वो छोटे होते हैं ये वाले देखिए, और दो जो हैं वो बड़े होते हैं, ये दिख रहे हैं। तो इस कंडीशन को बोला जाता है द्विद्विगी या डायडायनेमस, और ये टू प्लस टू के जिस तरीके से कह सकते हैं, दो बड़े हैं दो छोटे हैं। और जो यहाँ पर एंथर हैं वो एंथर जो मिलेंगे वो डायथेसियस होंगे और डॉर्सी फिक्स्ड होते हैं और साथ ही साथ ये इंट्रोस होते हैं। एंड्रोशियम के बाद में बात करेंगे हम गाइनोशियम की। तो गाइनोशियम जैसा कि आपको पहले भी बताया कि यहाँ पर जो गाइनोशियम की जो कंडीशन है वो यदि हम देखें तो गाइनोशियम के अंदर बाइकार्पलेटी कंडीशन पाई जाती है, दो कार्पल जो है पाए जाते हैं जो कि सिनकार्पस पोजीशन को दर्शाते हैं और आपस में जो है ये जुड़े हुए होते हैं, इसलिए सिनकार्पस। और जो ओवरी होती है वो यहाँ पर सुपेरियर पाई जाती है। अब चूँकि यहाँ पर जो है हम इसका एक तरीके से सेक्शन कटिंग करके नहीं देख सकते, जब हम इसको माइक्रोस्कोप में देखते हैं इसके ओवरी को, यहाँ पर देखिए ये ओवरी इसकी दिखेगी। ये जो पुष्प जिनमें से झड़ चुके हैं चीज़ें उनमें से जो है देखा जा सकता है। देखिए इसको थोड़ा सा जो है हम खोलने का प्रयास करते हैं, किसी एक पुष्प जिसमें से आपके कैलिक्स कोरोला सभी अलग हो चुके हैं। तो देखिए ये जो था अभी तक आप देख सकते हैं कि यहाँ जो इसके सेपल्स हैं वो सेपल्स अभी तक हैं, इसीलिए ये परसिस्टेंट कहलाते हैं। सेपल्स के अंदर यदि हम चलें तो देखिए ये, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो जायांग है या गाइनोशियम है उसके अंदर हमें जो है देखने को मिलेगी बाई कार्पेलरी कंडीशन और साथ ही साथ जो है सिनकार्पस ओवरी सुपरियर देखने को मिलेगी और प्लेसेंटेशन जो मिलेगा वो एक्जाइल प्रकार का और टेट्रालोकुलर जो है मिलेगा जिसके अंदर जो है प्रत्येक लोक्यूल के अंदर वन बीजांड जो है हमें दिखाई देगा। देखिए ये किस तरीके से दिखाई दे रहा है, ये इसका है ओवरी वाला पार्ट। यदि हम इसके सारे के सारे जो है ये सभी जो ये देखिए ये था इनका कैलिक्स, परसिस्टेंट कैलिक्स, और ये जो है ये ओवरी वाला पार्ट है जिसके बीच में से जो है यहाँ पर इसकी जो स्टाइल है वो निकलती है। और अंडाशय के नीचे या ओवरी के नीचे देख सकते हैं हमें ये डिस्क भी जो है दिखाई देगी। ये देखिए ये जो डिस्क है वो दिखाई दे रही है और यहाँ पर ये चार जो कोष्ठ है जो टेट्रालोकुलर कंडीशन है वो भी दिखाई दे रही है।
वर्तिका या स्टाइल जो होती है यहाँ पर वो गायनोबेसिक होती है और देखिए यहाँ से जो है वो निकलती है, बिल्कुल बीच में से निकलती है। ये जो स्ट्रक्चर है इनके बीचों बीच में से जो है स्टाइल इस जगह से जो है इन चारों के बीच में से जो है स्टाइल निकलती है। ये देखिए ये इसके दो अंडक जिसमें प्रत्येक में दो दो कोष्ठ, इसलिए ये चार कोष्ठ या टेट्रालोकुलर कंडीशन यहाँ पर पाई जाती है। और स्टिग्मा जो रहती है इसकी बाइफिड रहती है, जिसको कि देखा जा सकता है, आप यहाँ पर इसमें देख सकते हैं बाइफिड स्टिग्मा जो है यहाँ पर पाई जाती है। इन्हीं देखिए इस पुष्प के अंदर भी आप देख लीजिए, ये देखिए ये अगर हम देखें तो देखिए बाइफिड जो स्टिग्मा है वो यहाँ पर देखी जा सकती है। ये जो कि बीच में है बिल्कुल, ये रही, ये जो है वो बाइफिड स्टिग्मा इसकी हमें दिखाई दे रही है। और फल की यदि बात करें तो इसमें कार्सेलोरस टाइप का जो है फल वो लगता है। और देखिए पूरे जो फ्लावर का जो कलर है इस वन तुलसी के अंदर या मरुआ के अंदर, मार्जोरम के अंदर, वो है एक तरीके से हल्की बैंगनी रंग लिए हुए होता है। और तुलसी का जो है वो ग्रीन कलर का होता है। और ये स्पेशल जो इन्फ्लोरेसेंस है वो आपको बताया ही था। देखिए किस तरीके से ये जो परसिस्टेंट इसके कैलिक्स हैं वो अभी तक लगे हुए हैं और बाइलेबिएट कंडीशन में ये सभी हैं। तो यहाँ पर यदि हम इसके फ्लोरल फार्मूला की बात करें तो फ्लोरल फार्मूला जो आएगा वो आएगा आपका बी आर तो है ही क्योंकि ब्रक्टिएट था, साथ ही साथ जो है ये, ये जो फ्लावर था वो आपका था जाइगोमॉर्फिक, उसके बाद में यहाँ पर बाइसेक्सुअल था ये, और जो कैलिक्स हैं वो फाइव हैं टोटल, जो कि वन फोर बाइलेविट कंडीशन में पाए जाते हैं। और जो कोरोला अर्थात सी होते हैं वो फोर वन बराबर फाइव कंडीशन में पाए जाते हैं, बाइलेबिएट कंडीशन होती है। एंड्रोशियम भी जो होते हैं वो चार होते हैं टोटल, जैसा कि आपको पता ही था, जो कि दो छोटे दो बड़े होते हैं। गाइनोशियम की भी यहाँ पर जो कंडीशन है वो बाइकार्पेलरी देखने को हमें मिलती है। यदि हम इसके पुष्प चित्र की। तो यहाँ पर आप बुक में जो है इसका देख सकते हैं कि इस तरीके से हम बनाएंगे। ये देखिए, ये आपका फ्लोरल, अ, डायग्राम है, सॉरी फार्मूला जो है आपको बता ही दिया है। तो फ्लोरल डायग्राम जो है आप यहाँ देख सकते हैं कि इसके अंदर ये जो है आपके कैलिक्स हो गए और ये जो है आपके कोरोला हो गए। अन-, अन-, अंदर वाले जो हैं कैलिक्स में ये वाला जो कैलिक्स है वो, ये वाला जो आपका बाह्यदल है, सेपल है, वो बड़ा है, बाकी जो चार हैं वो काफ़ी छोटे हैं। और ये जो आपका पूरा जो कोरोला साइकिल है जिसमें आप यहाँ देख पा रहे हैं कि जो पेटल हैं वो फाइव हैं और ये फाइव पेटल्स में जो है एक काफ़ी बड़ा है, चार छोटे हैं और अंदर इस तरीके से ये ओवरी जो है हमें देखने को मिलेगी। और इस तरीके की जो वर्तिका ये स्टाइल निकलती है इसको कहते हैं गाइनोबेसिक। देखिए बिल्कुल बीच से निकलती है। तो इसी के साथ आज की हमारी ये क्लास यहीं पर समाप्त होती है, जिसमें हमने जाना था Lamiaceae फैमिली को। Thank you.